Morning all dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. In this video you are watching Dahlia textbook class 7 JCERT textbook. So let start the video. बच्चों, हम आपके एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए नए नए क्वेश्चन लेके आए हुए हैं। द आई हैव इट आंखों के सामने चैप्टर से, तो वो क्वेश्चन को देखें कि आखिर क्या क्या क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। आइए उसको अच्छी तरह से समझते हैं, डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो क्लास के अंत तक बने रहें और अंत में आप अपना फीडबैक देंगे। फर्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, according to Ruskin Bond the best time for visiting the hill, तो इसका अर्थ क्या हुआ? इसका आंसर होगा आपका सितंबर, अक्टूबर, नवंबर या दिसंबर। तो बता सकते हैं कि आखिर इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। आखिर ये क्या कह रहा है? कहता है रस्किन बॉन्ड के अनुसार सबसे अच्छा समय हिल पर घूरने का समय क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, the writer of the I have it is, तो Ruskin Bond, A P J Abdul Kalam, Langston Hughes या नॉन ऑफ दीज। तो इसका अर्थ क्या हुआ? ये कह रहा है द आई हैव इट के लेखक कौन है, राइटर कौन है, ये कह रहा है। तो करेक्ट आंसर आप जान रहे हैं तो होगा ऑप्शन नंबर ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, the blind girl got in the train at, तो आंसर क्या होगा? रहना, मसूरी, डेहरा या कानपुर। तो सही आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, the couple with the girl were, तो लड़कियां जो जा रही थी किसके किसके साथ जा रही थी? हर पेरेंट, ग्रैंड पेरेंट या अंकल एंड आंट या टीचर के साथ। तो किसके साथ जा रहे थे ये कह रहा है क्वेश्चन में। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आपका सही रहेगा, क्योंकि वो माता पिता के साथ जा रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, the narrator was to get down at, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? डेहरा, रहना, मसूरी या सहारनपुर। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर चुनना है, तो आपका आंसर होगा सही, आप जान रहे हैं तो बताइए। करेक्ट आंसर सी नंबर सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, in October hills are covered with, कहता अक्टूबर में हिल जो होते हैं, पहाड़ियाँ जो होती हैं, वे किससे ढके होते हैं? डहेलिया से, लोटस से या आर्किड से या ट्यूलिप से। तो किससे भरा होता है आप जान रहे हैं, तो वो डहेलिया फूलों से वो ढके रहते, तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही रहेगा। बच्चों देख रहे हैं क्वेश्चन को चेंज करके हम बता रहे हैं क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा रहा है। The narrator travelled alone in the rain of two, तो सही आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। चार ऑप्शन को देख रहे हैं तो आप जल्दी से बता सकते हैं। बच्चों इसका करेक्ट आंसर होगा option number A right answer. Next question को देख रहे हैं आपके पास है, the writer likes to sound of the girl, तो हेयर, वॉकिंग, वॉइस या ईयर रिंग, तो किसको देखकर उसने पसंद किया? तो आपका करेक्ट आंसर होगा उसकी आवाज़ को सुनकर उसे पसंद आ गया। उम्मीद है बच्चों आज का क्लास आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में न्यू क्वेश्चन के साथ। Thank you.